हेलो, इस वीडियो में आज हम macro के बारे में जानेंगे, जो कि excel की बहुत ही इंपॉर्टेंट कमांड है। तो पहले ये जानते हैं कि macro होता क्या है। तो कुछ काम हमें बार-बार करने पड़ते हैं। हम ये चाहते हैं कि हम एक बार काम करें और जब भी हमें दोबारा उसी काम को करना पड़े तो हम एक ही सेकंड में उस काम को कर दें। तो इसके लिए हमारे पास एक बहुत ही इम्पोर्टेंट कमांड होती है, वो है macro. इसका यूज़ करके हम सारे काम को जो हम कर रहे होते हैं उस सारे काम को रिकॉर्ड कर सकते हैं। ये एक प्रकार कॉपी पेस्ट की तरह काम करता है। macro को हम रिकॉर्ड करके रख सकते हैं और जब भी इसकी दोबारा लोड होती है तो हम इसको दोबारा देख भी सकते हैं। अगर macro को हम कीबोर्ड की शॉर्टकट कीज़ से ओपन करना चाहते हैं तो इसकी शॉर्टकट कीज़ है एल्ट प्लस एफ एट। इसके द्वारा भी हम macro को ओपन कर सकते हैं। तो अब हम यहाँ पे macro को करते हैं। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे व्यू टैब में जाएंगे। व्यू टैब में जाने के बाद यहाँ से सबसे लास्ट जो ग्रुप है वो है macros. तो macro पे क्लिक करने के बाद हमारे पास ये ऑप्शन आ जाएंगे, जिसमें फर्स्ट है view macros, सेकंड है record macros. तो हम ये सेकंड वाले इसमें क्लिक करेंगे, record macros. हमने macro को रिकॉर्ड यहाँ पे करना है तो हम सेकंड ऑप्शन इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये देखो macro डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। इसमें सबसे पहले दिया गया है macro नेम। तो मैं यहाँ पे अपने चैनल का नाम लिखूँगा। ये देखो यहाँ पे मैंने बीच में स्पेस दिया बाई ysgyan, इसके बाद स्पेस, इसके बाद टेक। तो यहाँ पे नेम जो है इकट्ठा लिखा जाता है, अगर स्पेस देंगे तो इसको ये रिकॉर्ड नहीं करेगा। ये देखो ये हमने यहाँ पे स्पेस दे दिया है, इसको करके देखते हैं। इसके बाद सेकंड है यहाँ पे शॉर्टकट की। अगर हम ये चाहते हैं कि macro नेम से अगर हमने इसको ओपन नहीं करना है तो हम शॉर्टकट की के ज़रिए भी इसको ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम शॉर्टकट की बनाएंगे, कंट्रोल प्लस यहाँ पे के, ये भरा कि कंट्रोल प्लस के, इससे ये macro ओपन हो जाए। तो के यहाँ पे हमने ये शॉर्टकट की बनाई कंट्रोल प्लस के। के बाद आगे दिया गया है स्टोर macros इन। तो उस macro को स्टोर कहाँ पे करना है, यहाँ पे तीन ऑप्शन आ जाएंगे। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे यही होता है दिस वर्कबुक। अगर और चाहिए तो यहाँ पे ये ऑप्शन है सभी, पर्सनल macros वर्कबुक इसमें करना है, या न्यू वर्कबुक इसमें करना है, या दिस वर्कबुक इसमें करना है। तो हम यहाँ पे दिस वर्कबुक इसमें इसको रिकॉर्ड करेंगे। ये हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर दिया। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है डिस्क्रिप्शन। अगर हम यहाँ पे कुछ लिखना चाहते हैं तो लिख भी सकते हैं, अगर हम इस यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखना चाहते हैं तो इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं।
तो ये देखो नेम में हमने यहाँ पे स्पेस दिया हुआ है। जब हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो इसको रिकॉर्ड नहीं करेगा, तो हमें ये स्पेस यहाँ से हटाना पड़ेगा। ओके पे क्लिक किया, इसके बाद बाई एस ज्ञान इसको यहाँ पे इकट्ठा करेंगे हम। ये इकट्ठा किया, इकट्ठा करने के बाद अब ये नेम स्पेस नहीं है, यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। ये देखो ओके पे क्लिक किया, ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई है। स्टेटस बार पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे रिकॉर्डिंग चली हुई है। इसके बाद टैब से देखना चाहते हैं तो हम यहाँ से भी देख सकते हैं, व्यू टैब में जाएंगे तो ये देखो यहाँ पे रिकॉर्डिंग चली हुई है। जब हम यहाँ पे फिर क्लिक करेंगे तो यहाँ से रिकॉर्डिंग बंद हो जाएगी। तो यहाँ पे जो भी हम लिखेंगे वो यहाँ पे रिकॉर्ड होता जाएगा, चाहे हम उसको बोल्ड कर रहे हैं या किसी फ़ॉन्ट कलर में कर रहे हैं या उसका साइज़ बढ़ा रहे हैं, वो सारा यहाँ पे रिकॉर्ड होता जाएगा। तो यहाँ पे हम कुछ लिखते हैं, जैसे यहाँ पे नेम लिखा, ये नेम, इसके बाद यहाँ पे रो नंबर, ये रो नंबर लिखा, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे इंग्लिश, ये इंग्लिश लिखा, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे हिंदी, ये हिंदी लिखा। तो ये हमने यहाँ पे लिखा। लिखने के बाद यहाँ पे नेम लिखेंगे रोहित, इसके बाद नीचे मोहित, इसके बाद नीचे लिखेंगे दिनेश, दिनेश लिखने के बाद यहाँ पे लिखेंगे अमन। तो ये नेम सपोज करो हमने यहाँ पे लिखे। इसके बाद यहाँ पे रो नंबर लिखेंगे, जैसे 101 ये लिखा, 102 ये लिखा, 103 ये लिखा, 104 ये लिखा। ये हमने यहाँ पे रो नंबर लिखे। रो नंबर लिखने के बाद यहाँ पे इंग्लिश मार्क्स ये भरेंगे। ये देखो जैसे 85 ये भरा, 87 ये भरा, 58 ये भरा, 56 ये भरा। तो ये हमने यहाँ पे मार्क्स लिखे और हिंदी के यहाँ पे हम मार्क्स नहीं भरेंगे। तो इसके बाद यहाँ पे हम इसको बड़ा करते हैं। ये देखो इसका साइज़ यहाँ पे बड़ा करेंगे तो होम टैब पे जाएंगे और ये साइज़ हम यहाँ पे बड़ा करेंगे। ये देखो बड़ा साइज़। इसके बाद यहाँ पे ये फॉर्मेट यहाँ पे जाएंगे और इसको ऑटो फिट कॉलम विड्थ ये करेंगे। ये देखो ये आ गया। इसके बाद इसको सेंटर में करेंगे तो यहाँ से इसको सेंटर में कर दिया। सेंटर में करने के बाद ये बोल्ड करेंगे। ये देखो बोल्ड हो गया। बोल्ड होने के बाद यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है इसको यहाँ पे किसी कलर में करेंगे। ये फॉन्ट कलर, ये देखो सपोज करो इस कलर में हमने इसको कर दिया। करने के बाद यहाँ पे इसको किसी और कलर में करेंगे, जैसे सपोज करो इसमें कर दिए। तो ये फॉर्मेट हमने यहाँ पे कर दिया। करने के बाद हम क्या करना चाहते हैं, इस रिकॉर्डिंग को स्टॉप करना चाहते हैं। तो स्टॉप करने के लिए हम यहाँ पे स्टेटस बार यहाँ पे क्लिक करके भी कर सकते हैं, या यहाँ से नहीं करना है तो हम यहाँ पे व्यू टैब में जाएंगे।
macros, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन है स्टॉप रिकॉर्डिंग, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो स्टेटस बार में ये रिकॉर्डिंग यहाँ पे स्टॉप हो गई है। इसके बाद ये macro यहाँ पे बन के आ गया है। इसको देखने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे न्यू शीट लेंगे। ये देखो शीट नंबर सेकंड ये आ गया। इसके बाद इसको जूम कर देंगे, ये जूम किया तो ये देखो शीट नंबर सेकंड, यहाँ पे हम macro को अप्लाई करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे फिर जाएंगे macros पे और इसके बाद व्यू macro, ये देखो व्यू macros, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये macro डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद ये देखो यहाँ पे एक ही macros नेम है ysgyan tech, तो ये macro हमने यहाँ पे रिकॉर्ड किया हुआ है। तो ये एक ही macros यहाँ पे है, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और इसको यहाँ पे रन करेंगे। ये देखो macro पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये macro ओपन हो गया। तो हमें यहाँ पे कुछ भी लिखना नहीं पड़ा, ये एक ही सेकंड में यहाँ पे macro बन के आ गया। अब हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे हिंदी के मार्क्स भरे, तो हिंदी के मार्क्स यहाँ पे भर सकते हैं, जैसे 85, इसके बाद 89, इसके बाद 58, इसके बाद 78। तो ये हमने हिंदी के मार्क्स भरे। तो इस तरह से हम यहाँ पे काम कर सकते हैं। इसके बाद हम macro को देखने के लिए जो हमने कीबोर्ड की शॉर्टकट की यूज़ की थी उसका यूज़ करेंगे। तो इसके लिए अगली शीट ओपन करेंगे। तो ये शीट नंबर थर्ड यहाँ पे ओपन है। तो यहाँ पे प्रेस करेंगे हम कंट्रोल प्लस के, ये देखो प्रेस किया तो ये शॉर्टकट की प्रेस करने पे macro यहाँ पे आ गया। तो इस तरह से यहाँ पे हम कीबोर्ड की शॉर्टकट की से भी macro को ओपन कर सकते हैं। इसके बाद अगर यहाँ पे हम हिंदी के मार्क्स भरना चाहते हैं तो ये काम कर सकते हैं। जैसे ये यहाँ पे 88 किया, इसके बाद 78, इसके बाद 89, इसके बाद 58, तो ये सारे यहाँ पे मार्क्स यहाँ पे आ जाएंगे। तो इस तरह से हम व्यू macro के ज़रिए भी इसको ओपन कर सकते हैं और इसको कीबोर्ड की शॉर्टकट कीज़ उससे भी इसको ओपन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने macro के बारे में जाना कि macro कैसे बनता है, इसको रिकॉर्ड कैसे किया जाता है और देखा कैसे जाता है, इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।